YouTube फैमिली, आज का जो हमारा मेडिसिन टॉपिक है वो है Colocynthis. इस पे बात करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी के बटन को दबाना ना भूलिएगा। शुक्रिया। माय youtub फैमिली, आज जो हम टॉपिक पे बात कर रही हैं वो है Colocynthis. ये ऐसी तकलीफ़ में मुफीद है जो मौसम के बदलने के वक्त आती हैं। इसकी अलामात जो होती हैं पेट और सर में ज़ाहिर होती हैं, असाबी दर्द पैदा करती हैं। ये ख़ास तौर पर चिड़चिड़े अफराद और जो जल्द गुस्से में आने वाले लोगों के लिए निहायत ही मुफीद मेडिसिन है। ऐसी फ़ीमेल्स जिनको पीरियड्स के प्रॉब्लम्स हों और वो आराम तलब हों, ऐसे अफराद जिनमें मोटापे का रुझान पाया जाता हो, असाबी दर्द हो, अमूमन दबाने से कम हो जा हो जाता है। इसका पेशेंट जो है वो बेहद ही ज़्यादा चिड़चिड़ा होता है, उसे अगर कोई भी सवाल किया जाए तो वो गुस्से में आ जाता है, गुस्सा करने के बाद वो पछताता है। और इसके अलावा ये होता है कि सर को बाएं जानिब मोड़ने से पेशेंट को चक्कर आते हैं, पेशेंट को मतली और कै, उसके साथ दर्दें, खोपड़ी में दुखन होती है, जलनदार दर्दें होती हैं, पेशानी का दर्द होता है जो आगे झुकने से और पपोटों की हरकत से देने से बढ़ता है। आँखें जो होती हैं उनमें चीरने जैसा दर्द होता है, दबाव से कमी वाक़ हो जाती है। आँखों की जो गंठियावी तकलीफ़, धुंधलापन। पेशेंट की जो चेहरे को अगर देखें तो चेहरे की चेहरे पर सूजन होगी और चीरने फाड़ने और गोली लगने जैसा दर्द होता है। बाएं जानिब जो शदीद दुखन होती है। कानों की बाज़गश्त सुनाई देती है पेशेंट को। स्टोमिक में दर्द रहता है पेशेंट के, अक्सर सर सर दर्द या दांत के दर्द के साथ आता है। पेशेंट के जो मुंह का जायका है वो बहुत ज़्यादा कड़वा होता है, ज़ुबान खुरदरी होती है जैसे ऊपर रेत पड़ी हुई हो, ज़ुबान पर जैसे झुलस गई हो, स्टोमिक में कोई चीज़ पड़ी हुई हो, पेशेंट को ऐसे एहसास होता है। भूख जो होती है वो पेशेंट की नदीदों जैसी होती है, जिसकी वजह से पेशेंट जो है वो दौरा हो जाता है और पेट को।